हेलो एवरीवन, आज के इस पर्टिकुलर सेशन में छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा कंडक्टेड ACF RANGER 2020 के क्वेश्चन पेपर को मैं डिस्कस करूंगी और मेरा मेन एम होगा AGRICULTURE के एक बड़े ही इंपॉर्टेंट सवाल को इस सेशन के साथ आप सभी के साथ डिस्कस कर देना। साथ ही साथ हम लोग ये भी सीखने की कोशिश करेंगे कि ये जो क्वेश्चन जिस टॉपिक से लिया गया है उस टॉपिक को पूरा का पूरा आज के ही इस सेशन के साथ कंप्लीट कर लें, ताकि नेक्स्ट बार जब भी एग्जाम हो और इस तरह के सवाल पूछे जाएं तो हमसे डेफिनेटली बने और वो छूटे ना। सो आइए एक बार जल्दी से साथ में मिलकर के पढ़ लेते हैं सवाल को। सवाल मैं आप सभी के लिए पढ़ देती हूँ। Which of the following computer simulation program is for apple scab? Apple scab क्या है भाई? तो एप्पल स्कैब जो होता है ये सेब में यानी कि एप्पल में होने वाली बड़ी इंपॉर्टेंट बीमारी है और ये जो एप्पल स्कैब है ये एक फंगस से होता है, उस फंगस का नाम है वेंचुरिया। सवाल में क्या पूछा गया है कि एप्पल स्कैब के लिए दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा कंप्यूटर सिमुलेशन प्रोग्राम यूज किया जाता है। अब ये कंप्यूटर सिमुलेशन प्रोग्राम का क्या लेना देना है एप्पल स्कैब से? एक्चुअली ये जो एप्पल स्कैब नाम की बीमारी है या कोई भी बीमारी जो प्लांट्स में होती है, उनका पूर्व अनुमान लगाने के लिए हम कुछ कंप्यूटर प्रोग्राम्स को यूज कर सकते हैं, जिन्हें हम डिजीज FORECASTING प्रोग्राम्स के नाम से भी जानते हैं। और ऐसे ही डिजीज FORECASTING प्रोग्राम का नाम एप्पल स्कैब के लिए इस सवाल में पूछा गया। तो अभी आंसर जानने की जरूरत नहीं है, सबसे पहले तो हम पढ़ लेंगे डिजीज FORECASTING मॉडल्स अलग-अलग डिजीजेस के लिए और उसके बाद देखना आराम से ये सवाल आप सभी से बन जाएगा। सो, शुरुआत करूंगी मैं आज के इस क्लास को with a very important topic. और ये जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं बेटा, ये टॉपिक क्या है? तो it is disease forecasting model. Forecast करना मतलब किसी चीज का पूर्व अनुमान लगाना। भैया पहले से पता चल जाएगा तो हम तैयारी रखेंगे ना कि उस बीमारी को कैसे डील करना है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान रखना। और ये जो सेशन है ये केवल ACF एस्पायरेंट्स के लिए नहीं, बल्कि हर वो बच्चा जो AGRICULTURE बैकग्राउंड से है, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है, डेफिनेटली आपके लिए ये इंपॉर्टेंट होगा और आप बहुत कुछ सीख करके जाओगे। तो बढ़िया, अपने पेन्स और कॉपीज निकालिए और इस पर्टिकुलर टॉपिक को नोट डाउन करके याद करके जाइएगा। शुरुआत करती हूं मैं सबसे पहले FORECASTING मॉडल के साथ, जिसका नाम है फास्ट।
क्या नाम है? फास्ट। अब जो बच्चे को AGRICULTURE बैकग्राउंड क्लियर नहीं है उसको तो लगेगा यार फास्ट फास्ट तो इंग्लिश शब्द है, मतलब होता है जल्दबाजी। नहीं, ये गलतफहमी मत रखिएगा। फास्ट एक डिजीज FORECASTING मॉडल है जो कि डिजीज फोरकास्ट करता है टोमेटो के केस में, और कौन सी बीमारी की FORECASTING करता है ये भी एक सवाल है। तो टमाटर में एक बीमारी होती है, नाम है अर्ली ब्लाइट। नाम क्या है? Early blight. तो आपको याद क्या करना है? आपको ये याद करना है कि जो फास्ट है ये कंप्यूटर सिमुलेशन प्रोग्राम है, किस पर्टिकुलर बीमारी की FORECASTING करता है अर्ली ब्लाइट, और किस पर्टिकुलर क्रॉप के अर्ली ब्लाइट की FORECASTING करेगा तो टोमेटो। एक बार मैं शॉर्ट में बता देती हूँ इसका फुल फॉर्म, अगर आपको लगता है तो आप जरूर लिख लेना। फास्ट का फुल फॉर्म है forecasting Alternaria solani, forecasting Alternaria solani in tomato. क्योंकि ACF RANGER की तैयारी नॉन AGRICULTURE बैकग्राउंड के भी बच्चे करते हैं तो उनके लिए अल्टरनेरिया सोलान, सोलनाई होता क्या है ये भी जानना जरूरी है। ये जो मैंने बीमारी लिखी है ना अर्ली ब्लाइट, ये अर्ली ब्लाइट एक फंगस से होता है, एक कवक से होता है जिसका नाम है बेटा अल्टरनेरिया सोलेनाई। तो भाई बस इतना जान लो काफी है, I am sure आपसे आने वाले पेपर में सवाल बन जाएगा। FAST is a disease forecasting model for Alternaria solani, और ये अल्टरनेरिया सोलेनाई से एक बीमारी होती है अर्ली ब्लाइट, किस क्रॉप में होती है तो टोमेटो में होती है। चलिए इसके बाद हम आ जाते हैं नेक्स्ट डिजीज FORECASTING मॉडल पर। जल्दी से इसका नाम लिख लेते हैं। नाम है इस कंप्यूटर सिमुलेशन मॉडल का ब्लाइट कास्ट। क्या नाम है? Blight cast. पहला हमने पढ़ा था फास्ट, अब हम पढ़ रहे हैं ब्लाइट कास्ट। ब्लाइट कास्ट जो होता है ये लेट ब्लाइट नाम की बीमारी का FORECASTING करता है। किसकी FORECASTING करता है? लेट ब्लाइट नाम की बीमारी का। और लेट ब्लाइट भी किसमें, किस क्रॉप में? तो आलू में होने वाले लेट ब्लाइट बीमारी की FORECASTING करने वाले प्रोग्राम का नाम है ब्लाइट कास्ट। एकदम दिमाग में ताला लॉक कर लो, ये सारे सवाल बड़े ही इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए अब हम आ जाते हैं तीसरे कंप्यूटर सिमुलेशन प्रोग्राम की ओर, जिसका नाम है सिमकास्ट। क्या नाम है भाई लोग? सिमकास्ट। और सिमकास्ट भी जो है ये भी लेट ब्लाइट ऑफ आलू की ही FORECASTING करता है, तो हमारा काम आसान हो गया। नेक्स्ट हम आ जाते हैं, इसके बाद तुम ये सवाल ट्राई करना लास्ट में, I am sure बन जाएगा। नेक्स्ट जो कंप्यूटर सिमुलेशन प्रोग्राम है, this is very important because ये पूछ लिया गया है पिछली बार के ACF के पेपर में। एपीवेन, क्या नाम है? एपीवेन। देखो मैं आपको फंडा बताती हूँ। ये जो वेन है ना बेटा, ये वेन आया वेंचुरिया से।
अब ये वेंचुरिया क्या है? तो वेंचुरिया वो फंगस है, वेंचुरिया वो फंगस है जिससे कि एप्पल में स्कैब डिजीज होती है, जिससे कि एप्पल में स्कैब डिजीज होती है। यानी ये जो एपीवेन है ये कौन सी डिजीज की FORECASTING करेगा भाई लोग? एप्पल स्कैब की। मान लो एग्जाम में सवाल आ गया कि एप्पल स्कैब किससे होता है? फंगस से। कौन से फंगस से भाई लोग? वेंचुरिया से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और यही तो सवाल था। अभी लास्ट में एक बार मैं आप सभी को क्वेश्चन दिखाऊंगी एंड I am sure आप सभी लोगों से बन जाएगा। चलिए यहां तक तो हमने कंप्लीट कर लिया, हमने चार मॉडल्स पढ़ लिए हैं, पांचवा भी पढ़ लिया जाए। पांचवा जो है that is एपीब्ला। एपीब्ला। तो ये जो एपीब्ला नाम का डिजीज FORECASTING मॉडल है ये ब्लास्ट डिजीज की FORECASTING करता है राइस में। Blast, blast is a very important disease of rice. Rice में लगने वाला एक बेहद इंपॉर्टेंट डिजीज होता है एपीब्ला। नेक्स्ट आ जाते हैं, एक और इंपॉर्टेंट चीज यहां पर याद रख लीजिएगा, वो ये कि ये जो ब्लास्ट डिजीज है ये होता है पायरिकुलारिया नाम के कवक से। आप में से जो भी बच्चे नॉन AGRICULTURE बैकग्राउंड के हैं प्लीज इस चीज को भी नोट डाउन किया कीजिए कि वो पायरिकुलारिया आफ्टर ऑल है क्या, is it a bacteria, is it a virus, क्या है। तो मैंने आपको बता दिया इट्स अ फंगस। अब मैंने क्यों नाम लिखाया है ना, आपको नेक्स्ट डिजीज FORECASTING मॉडल में ये नाम यूज होगा। एक और डिजीज FORECASTING मॉडल है जिसका नाम है पायरीव्यू। क्या नाम है? पायरीव्यू। तो ये जो पायरी आया है भाई लोग, ये पायरिकुलारिया का पायरी है। मतलब मान लो एग्जाम में सवाल आ जाए नेक्स्ट बार, होप करते हैं कि ऐसा आ जाए कि पूछ ले कि पायरीव्यू कौन सी बीमारी की FORECASTING करता है, तो ध्यान रखिएगा कि ये फोरकास्ट करके देगा आपको ब्लास्ट ऑफ राइस अगेन। तो फंडा भी बड़ा ही क्लियर है भाई, पायरी मतलब पायरिकुलारिया, तो इजी हो जाएगा हमारे लिए याद करना इन सारी चीजों को। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं, एक और बचा है very very important, Marie blight. Marie blight. तो ये जो मेरी ब्लिट नाम का disease forecasting model, again very very important, ये बेटा FORECASTING करता है फायर ब्लाइट नाम की बीमारी को। और फायर ब्लाइट जो है ये किस क्रॉप की बीमारी है भाई लोग? तो एप्पल की बीमारी है। किस क्रॉप की बीमारी है? एप्पल की बीमारी है। और तुम्हें ये भी जान लेना चाहिए ये जो फायर ब्लाइट होता है ना, ये अरवीनिया नाम के बैक्टीरिया से होता है। मतलब हमने क्या सीखा कि अरवीनिया इज अ बैक्टीरिया। तो करीबन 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 हमने आज के सेशन में सात अलग-अलग डिजीज FORECASTING मॉडल्स कंप्लीट किए एंड I am sure अगर आप जब भी ACF RANGER दोगे, क्योंकि आपके ACF के सिलेबस में डिजीज फोरकास्टिंग एक टॉपिक दिया हुआ है प्लांट पैथोलॉजी वाले सेक्शन में, सो डेफिनेटली कुछ ना कुछ सवाल इस पर बेस्ड पूछे ही जाएँगे। सो इसको जरूर प्रिपेयर कर लीजिएगा। और अब आइए सवाल को एक बार दोबारा देखें। सवाल था, which of the following computer simulation program is for apple scab? Circos, Micos, Epiwen, Epidem. So I am sure आप सभी को अब आंसर क्लियर है। The correct answer is Epiwen. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, दिया गया इंफॉर्मेशन आपको पसंद आ रहा हो, तो do share this video, like and subscribe as well. Thank you so much.